हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ कप केक, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। ये मैं क्रिसमस के लिए बनाने जा रही हूँ और ये एकदम झटपट से बन जाएगा और कोई भी बना लेगा इसे। बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर करूँगी और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस, इसका, और बच्चे बड़े सभी को ये केक बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो इस क्रिसमस आप भी बनाएंगे इसे। इसके लिए मैंने लिया है दो चम्मच कॉफ़ी, कॉफ़ी पाउडर और इसमें दो चम्मच मैंने पानी लिया है। पानी थोड़ा सा गुनगुना है, इसे मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह। तो आपको कॉफ़ी को अच्छी तरह फेंटना है ताकि ये बिल्कुल, ये देखिए, बढ़िया से मिक्स हो जाए। और इसके लिए अगर आप गुनगुना पानी ले लेंगे तो कॉफ़ी आपकी बहुत अच्छी तरह जल्दी फिट जाएगी। तो ये देखिए कॉफ़ी हमारा अच्छी तरह मिक्स हो गया है। इसे साइड कर लेते हैं। और अब मैंने लिया है एक बाउल जिसमें मैंने लिया है एक कप दूध और इसमें दूध भी हमारा थोड़ा सा गुनगुना है। इसमें मैंने एक चम्मच नींबू का रस और थोड़ा सा पानी मिक्स कर दिया था उसमें, नींबू के रस में। इसे डाल करके इसे थोड़ा सा ढक करके रख देते हैं ताकि ये थोड़ा कर्डी हो जाएगा, क्योंकि हम इस केक में दही वगैरह नहीं डाल रहे हैं तो इसे थोड़ा सा कर्डी हो जाएगा ये, यानी कि बटर मिल्क बन जाएगा, ये छाछ का काम कर जाएगा। और अब इसे साइड में रख देते हैं, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। और इसे हम बेक करेंगे कढ़ाई में। तो ये तो चीज़ें हमारे घर में होती ही हैं, बहुत लोगों के पास में ओवन नहीं होता, माइक्रोवेव नहीं होता है, तो सोचते हैं कि हम केक कैसे बनाएं। तो ये तरीका बहुत ही आसान है। एक कढ़ाई लिया है, उसमें एक कटोरी नमक डाला है। ये, ए, नमक वो है जिससे मैं हमेशा बेक करती रहती हूँ, तो ये वही वाला नमक है, रेगुलर नमक, जिसको मैं डब्बे में बंद करके ठंडा होने पे रख देती हूँ और फिर उसे बेकिंग वगैरह में यूज़ कर लेती हूँ। तो उसे ढक करके मैंने रख दिया है। और इधर मैंने पेपर कप लिया है और एक प्लेट लिया है। इस प्लेट में जितने भी मेरे पेपर कप आ जाएंगे उतना मैंने इस तरह लगा लिया है। तो ये सारी तैयारी आप करके रख लीजिए। और अब ड्राई इंग्रेडिएंट ले लेते हैं। तो मैं इसे बना रही हूँ आटे से, तो काफ़ी हेल्दी होगा। मैं मैदा से नहीं बना रही हूँ, इसे आटे से बना रही हूँ। एक कटोरी मैंने आटा लिया है और दो चम्मच इसमें कोको पाउडर, वही खाने वाला चम्मच है, मैं बिल्कुल आपको इजी वाला मेथड बता रही हूँ। और दो चम्मच मैंने इसमें मिल्क पाउडर लिया है। तो और इसमें ले लिया है मैंने बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा वन फोर्थ चम्मच लिया है। सारी चीज़ों का मेज़रमेंट मैंने इसी चम्मच से किया है। और एक चम्मच ले लिया है मैंने बेकिंग पाउडर। आपके पास अगर इस तरह का मेजरिंग कप हो तो आप उसे इस्तेमाल कर लीजिए, लेकिन क्योंकि सब किसी के पास में ये मेजरिंग कप नहीं होता है तो इसलिए मैंने ये सिंपल खाने वाले चम्मच और कटोरी का इस्तेमाल अपने केक बनाने में किया है। एक चुटकी नमक डाल लिया है और इसको छान लेते हैं। छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि छान लेने से आपका जो भी मोटा इसमें है वो निकल जाएगा और आपका केक फूलता बहुत अच्छा है, इसमें एयर अच्छी तरह भर जाता है। तो इसे छान लेते हैं। और आप देखिए ये जो हमने दूध में नींबू का रस डाला था, आप चाहें तो विनेगर डाल सकते हैं। आप एक चम्मच विनेगर ले लीजिए और एक चम्मच उसमें पानी डाल लीजिए और उसका आप घोल बना करके वो ले सकते हैं। जिस कटोरी से मैंने आटा लिया था उसी कटोरी से मैंने वन फोर्थ कटोरी रिफाइंड लिया है और आधा कटोरी उससे चीनी लिया है। चीनी पिसी हुई ली है और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। एकदम हमको क्रीमी इसको मिक्स करते हुए कर देना है। और अब अपने कॉफ़ी वाले मिश्रण को इसमें डाल लेते हैं और इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। मिक्स आपको बिल्कुल अच्छी तरह करना है ताकि ये एकदम क्रीमी क्रीमी सा हो जाए। आपके पास अगर इस तरह का बीटर नहीं है तो आप चम्मच से भी कर सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद में अब अपने जो ड्राई इंग्रेडिएंट हमने ले रखा है उसमें इसे धीरे-धीरे डालेंगे और धीरे-धीरे इसे मिक्स करते जाएंगे। एक बार आप मत डालिएगा, धीरे-धीरे मिक्स करते जाइए और एकदम हल्के हाथों से मिक्स करना है। बहुत तेज़ी में केक का बैटर आपको मिक्स नहीं करना है। तो एकदम आराम आराम से आपको हल्के हल्के हाथों से मिक्स करते जाना है। जितना आपने बनाया है देखते हैं, अगर इतने से हो जाता है तो ठीक है, वरना अगर कम पड़ जाएगा तो थोड़ा सा दूध हम नॉर्मल दूध और इसमें मिक्स कर लेंगे। तो पहले एक बार आपने जो घोल तैयार किया है उससे पहले अपने केक के मिश्रण को घोल लीजिए। देखिए थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे, तो दो तीन चम्मच मैंने दूध और डाला है इसमें। और कट एंड फोल्ड मेथड से आप इसे मिला लीजिए। तो ये देखिए घोल बिल्कुल तैयार है और एकदम हल्के हाथों से आपको इसे मिलाना है क्योंकि हमें इसमें एयर भरना है। और अब मैंने ड्राई फ्रूट लिया है जिसमें थोड़ा सा काजू और थोड़ा सा बादाम लिया है। आप चाहें तो किशमिश डाल सकते हैं, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो, अखरोट डाल सकते हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि जो क्रिसमस पे केक बनता है या फिर मिलता है मार्केट में, उसमें ड्राई फ्रूट ज़रूर ही होता है। और अब अपने इस कप में हम अपने बैटर को डाल लेते हैं। तो आपको पूरा इसे भरना नहीं है, आधे आधे आप रखिए। बहुत ज़्यादा भर लेंगे तो ये ऊपर तक फूलेगा ही, तो इसलिए इसे फूलने का जगह, फूलने के लिए जगह चाहिए। तो आप बस इसे हाफ हाफ करके भर लीजिए। मैंने ये छोटा वाला ही कप लिया है, इसमें बनाने में बहुत अच्छा लगता है और बच्चों को भी काफ़ी अच्छा लगता है। और आप थोड़ा सा प्लेट को टैप कर लीजिए ताकि अच्छी तरह हमारा जो केक बैटर है वो सेट हो जाए। और ऊपर से थोड़ा सा टूटी फ्रूटी लिया है, आप चाहें तो अगर आपके पास चेरी है तो उसे डाल लीजिए, या फिर चाहें तो ड्राई फ्रूट जो आपने काट कर रखा है उसे डाल लीजिए। मेरे पास था तो मैंने इसे इस्तेमाल किया है इसके ऊपर। और अब अपने नमक को जो हमने गरम करके रखा है, इसे आपको सात से आठ मिनट के लिए हाई फ्लेम पे गरम करना है। और अब इस पे अपने प्लेट को रख लेते हैं और अब अपने फ्लेम को आपको लो टू मीडियम करना है। और इसे पंद्रह मिनट के बाद में खोलकर एक बार आप चेक कर लीजिए, क्योंकि थोड़ी बहुत गैस की फ्लेम पे भी डिपेंड करता है, किसी का बड़ा होता है किसी का छोटा। तो ये देखिए मैंने पंद्रह मिनट बाद इसे खोला है, एक बार चेक कर लेते हैं, अगर लगेगा कच्चा है तो देखिए बिल्कुल हो गया है। तो बस इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देते हैं। एकदम क्लीन आ रहा है, साफ़ आ रहा है आपका स्टिक, तो इसका मतलब है कि आपका केक तैयार है। तो थोड़ा सा इसे ठंडा हो जाने दीजिए। और अब ये देखिए कितने आसानी से ये निकल जाता है और एकदम इतना सॉफ्ट, इतना फ्लफ़ी हुआ है कि मुंह में घुल जाने वाला, मुंह में डालते ही घुल जाएगा। और बच्चों को तो इतना ज़्यादा पसंद आता है ये केक, पूछिए मत। और अगर थोड़ा सा आपको दिक्कत हो रहा है तो थोड़ा सा नाइफ से साइड से आप इस तरह निकाल लीजिए, तो बहुत आसानी से निकल जाएगा। और अब मैंने थोड़ा सा मेरे पास वाइट चॉकलेट था तो मैंने मेल्ट कर लिया है उसे और इसके ऊपर में एक चम्मच मैंने उसमें दूध डाल दिया था और बस इसके ऊपर में थोड़ा सा अपने केक को सजा लेते हैं। इससे और भी ज़्यादा टेस्ट भी बढ़ जाएगा और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा जो टूटी फ्रूटी है वो इसके ऊपर में डाल लेते हैं। आपको कैसी लगी मेरी ये कप केक की रेसिपी? अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा कि ताकि वो भी इस Christmas अपने पार्टी में इसे शामिल करें और अपना पार्टी इस केक से मनाएं। तो मिलेंगे फिर ऐसे ही अगली रेसिपी में। तो देखिए कितना सॉफ्ट और कितना एकदम हल्का लाइट हुआ है। तब तक के लिए बाय बाय।